नमस्ते विद्यार्थियों, डॉक्टर कीर्ति की Hindi ki Duniya में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए कक्षा सातवीं marathi sulabh bharti इसका दूसरा अध्याय श्यामचे बंधुप्रेम इसका स्वाध्याय लेकर आई हूँ। इसका एक्सप्लेनेशन वाला जो वीडियो है ना बच्चों, वो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। जिसको भी थोड़ी भी प्रॉब्लम हो इस लेसन में, उस एक्सप्लेनेशन को ज़रूर से देखिए। एक एक वर्ड के मीनिंग दिए हुए और खूब अच्छे से मैंने उसमें आपको समझाया हुआ है। तो अब हम इसके जो प्रश्नोत्तर है हमारे टेक्स्ट बुक में दिए हुए उनको करने वाले हैं। अच्छा, हम सबसे पहले देखते हैं श्यामचे बंधुप्रेम इसको किसने लिखा हुआ है, तो साने गुरुजी ने लिखा हुआ है और इनका पूरा नाम है पांडुरंग सदाशिव साने और इसीलिए हम इन्हें साने गुरुजी के नाम से ही जानते हैं। तो देखते हैं स्वाध्याय। और स्वाध्याय शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी ज़रूर से कीजिए। और विद्यार्थियों, बच्चों, टीचर्स, पेरेंट्स जो भी आप देख रहे हैं, इस चैनल को जो है लाइक करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। बेल आइकॉन वाला जो बटन है उसको दबाइए ताकि मेरा वीडियो जब भी आए सबसे पहले उसकी जानकारी जो है आप तक पहुंच जाए। बहुत मेहनत करती हूँ आपके लिए, मेहनत का कम से कम इतना फल तो मिलना ही चाहिए कि मुझे सब्सक्राइब, सब्सक्राइबर मिले। आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए और मिल बांट कर पढ़िए। जो भी मेरे वीडियोज़ हैं उनको खूब आप शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने टीचर्स को बताइए, है ना, और इस तरीके से आप शेयर करके खूब अच्छे से पढ़िए। आइए पहला प्रश्न देख लेते हैं। खालील प्रश्नांची एक दोन वाक्यात उत्तरे लिहा, यानी खालील यानी नीचे, नीचे दिए हुए प्रश्नों के एक दो वाक्य में उत्तर लिखिए। प्रश्न है अ, नवीन पाऊस सुरू होण्याचा मातीवर काय परिणाम होतो? यानी नया नया बारिश शुरू होती है उसका मिट्टी पर क्या परिणाम होता है? उत्तर लिखेंगे, नवीन पाऊस सुरू झाला की भिजलेल्या ओल्या मातीला एक रम्य सुगंध, सुंदर सुगंध येतो। सुंदर सुगंध कर लेना है ना, सुगंध सुंदर हो गया ना, तो सुंदर सुगंध कर लेना। तो यहाँ पे इसका मीनिंग है कि नया नया जब बारिश शुरू होता है तब मिट्टी जो पहली बार भीग जाती है उसमें से एक खूब रम्य, मन को रम लेने वाला सुंदर सुगंध आता है। आ प्रश्न है, श्याम ने कोणता निश्चय केला होता? उत्तर में यानी श्याम ने कौन सा निश्चय किया था, तो उत्तर में लिखेंगे आपल्या धाकट्या भावाला नवीन कोट किंवा सदरा शिवून न्यायचा असा निश्चय श्यामने केला होता, है ना। अपने छोटे भाई को नया कोट या फिर सदरा यानी कुर्ता सिलकर वह लेकर जाएगा, ये निश्चय उसने किया था। लहान भावाला आईने कसे समजावले, यानी छोटे भाई को माँ ने कैसे समझाया, तो माँ ने क्या बोला था, देखते उत्तर में।
तुझे अण्णा दादा मोठे होतील। अण्णा दादा यानी श्याम है ना, जो बड़े भाई होते हैं उनको अन्ना दादा ऐसे बोला जाता है। कमवायला लागतील यानी कमाने लगेंगे, नौकरी लगेगी उनकी। मग तुला सहा महिन्यांनी नवीन सदरा शिवतील, यानी फिर तुझे छः महीने के बाद नया सदरा नया कुर्ता सिलेंगे। अब यहाँ छः महीने क्यों कहा गया है? कहा गया है क्योंकि जो परिवार है वो बच्चों को एक अच्छे संस्कार दे रहा है ना। पाँच छः महीने जो है जो भी दिया लिया है या किसी का देना लेना है वो सब निपटा के घर में जो आवश्यक कार्य है उसको पूरा करने के बाद में जो है सदरा वगैरह जो सिलने का कार्य होगा। आता हट्ट करू नको। अब बोले अब तू बिल्कुल भी हट्ट यानी जिद मत कर, असे आईने लहान भावाला समजावले। इस तरह से माँ ने छोटे भाई को समझाया। नेक्स्ट क्वेश्चन ई नंबर है कि श्यामचे वडील वरचेवर दापोलीला कशासाठी जात? यानी श्याम के जो पिता थे वे बार बार बहुत जल्दी जल्दी दापोली क्यों जाते थे? वरचेवर यानी जल्दी जल्दी, है ना, जैसे आठ दस दिन में पंद्रह दिन में ऐसे क्यों जाया करते थे? हमेशा हमेशा इसको बोल सकते हैं आप। उत्तर लिखेंगे श्यामचे वडील कोर्ट कचेरीच्या कामासाठी वरचेवर दापोलीला जात, यानी श्याम के पिता कोर्ट और कचेरी के काम से बार बार दापोली जाते थे। उ प्रश्न दिया है श्यामला चालण्याचे श्रम का वाटत नव्हते? यानी श्याम को चलने की मेहनत, जो चलने की तकलीफ थी, परिश्रम था, वो क्यों नहीं ऐसा लग, क्यों नहीं लग रहा था कुछ भी उसको? तो उत्तर में लिखेंगे श्यामने धाकट्या भावासाठी नवीन कोट शिवून घेतला होता, यानी श्याम जो है उसने अपने छोटे भाई के लिए नया कोट सिल लिया था। आईला किती आनंद होईल या सुख स्वप्नात तो दंग होता। माँ को कितना आनंद होगा, कितनी खुशी होगी, ऐसा सुख सपना, सुखद सपना वह देख रहा था और उसमें दंग था यानी मगन था। म्हणून श्यामला चालण्याचे श्रम वाटत नव्हते। और इसीलिए श्याम इतना चल रहा था, चल के घर जा रहा था ना पैदल, फिर भी उसको बिल्कुल भी श्रम नहीं लग रहा था। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वो इतनी मेहनत कर रहा है, चल रहा है, थक रहा है, है ना, ऐसा। खालील आकृत्या पूर्ण करा। प्रश्न दो, इसमें अप्रश्न दिया है श्यामला थंडीच्या दिवसात न मिळणाऱ्या गोष्टी। तो शाम को ठंड के दिनों में कौन कौन सी चीज़ें नहीं मिलती थी? तो गरम गरम कोट, मफलर और जैकेट, ये तीन चीज़ें उसको जो है नहीं मिलती थी। और टोपी, टोपी भी इसमें लिख सकते हो आप, है ना, वो भी उसको नहीं मिलती थी। अब ये जो पहले नंबर पे गरम लिखा ना, यहाँ पे क्या लिखोगे आप? टोपी। इसको आप जो है काट लेंगे और यहाँ पे लिखेंगे टोपी, ठीक है, और फिर गरम कोट, मफलर और जैकेट, इस तरीके से आप लिखेंगे।
यानी ये चार चीज़ें उनको नहीं मिलती थी। वो क्या करते थे, जो धोती होती थी पहनने की, उसी धोती को जो है घड़ी करके अच्छा मोटा सा चार पदरी घड़ी कर लेते थे और फिर उसको गले में गठान बांध लेते थे, तो उससे गर्मी आ जाती थी। ठंड के दिनों में यही उनका स्वेटर हुआ करता था, यही उनका कोट हुआ करता था। आ प्रश्न देखते हैं। श्यामने आणलेला नवीन कोट बघून त्याच्या आईवडिलांना मनात निर्माण झालेले प्रश्न। यानी श्याम जो नया कोट लेकर आया था वो देखने के बाद, बघून है ना, देखने के बाद मम्मी पापा के मन में क्या प्रश्न बन गए, क्या प्रश्न निर्माण हो गए। तो सबसे पहला प्रश्न, हा कोट कोणाचा, यानी ये कोट किसका है। मोरू जोशाला द्यायचा आहे का, यानी मोरू जोशी जो है कहीं रहता होगा उनके आसपास, उनको देना है क्या। कापातल्या मुक्याने पाठवला आहे क्या, आहे का, यानी जो मुक्या है काप्यातला उसने भेजा है क्या इसको। दूसरा प्रश्न ये उठा कि पैसे कुठले, यानी पैसे कहाँ के, अगर ये तूने सिलाए तो पैसे कहाँ के। कोणाचे कर्ज काढलेस, किसका कर्ज निकाला है, कर्जा किससे लिया है। का फीचे दडवलेस, कि फीस, फीस के जो स्कूल में फीस भरने के पैसे दिए थे कहीं वो तो नाश नहीं कर डाले, वो तो वेस्ट नहीं कर डाले, ऐसा। तीसरा प्रश्न था, कोणाच्या पैशाला हात तर नाही लावला, यानी बाबा किसी के पैसे वैसे को हाथ तो नहीं लगाया, यानी चोरी वोरी तो नहीं करी, या उधारीने शिवून नाही ना आणलास, यानी उधार उधार में तो नहीं सिलवा के लेकर आया। ये सारे प्रश्न उसके माता पिता के मन में निर्माण हो गए थे। प्रश्न तीन लिखते हैं, का ते लिहा, यानी क्यों, वो बताइए, यानी कारण लिखिए, जिसको हम हिंदी में बोल सकते हैं। अप्रश्न दिया है, श्यामचे डोळे अश्रूंनी न्हाले होते, कारण, यानी श्याम की आंखें आंसुओं से नहा ली थी, उसका कारण क्या था। उत्तर में लिखेंगे, धाकट्या भावाचा कोट शिवून हातात आला, छोटे भाई का कोट सिलकर हाथ में आ गया। जवळच्या पैशात सारा खर्च भागला, उसके पास जितने पैसे थे उसमें पूरा एक कोट का खर्च हो गया, कपड़ा लाना, सिलने डालना, सिलाई देना, सब कुछ हो गया। आपण केलेला निश्चय पूर्ण झाला, और उसने जो निश्चय किया था वो पूरा हो गया। म्हणून कृतार्थ भावनेने श्यामचे डोळे अश्रूंनी न्हाले, इसलिए धन्यवाद देने के भाव से श्याम की आंखें जो है अश्रुओं से, आंसुओं से नहा ली थी, है ना, क्योंकि वो ईश्वर को धन्यवाद देना चाहता था कि मेरे पास जितने पैसे हैं उतने में जो है मेरा काम पूरा हो गया, इसके लिए मैं आपका बहुत कृतार्थ हूँ, मैं, मैं आपको धन्यवाद अदा करता हूँ, है ना। आ प्रश्न है, श्याम ज्यांच्या घरी राहायचा त्यांनी त्याला जाऊ नको असे म्हटले, कारण काय। यानी श्याम जिनके घर रहता था ना पढ़ने के लिए, उनके, उन्होंने उसको घर मत जा ऐसा क्यों कहा, उसका क्या कारण था। तो उत्तर में लिखेंगे, भर पावसात नदी नाल्यांना पूर आले असतील, यानी भर पाऊस यानी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी और ऐसे समय में नदी नालों में बाढ़ आ जाती है। पूर यानी बाढ़ है ना, बाढ़ आ जाती है। तो पहर पहऱ्यां पर्ह्यांना उतार नसेल, और जो पर्हे यानी नाले होते हैं उनमें उतार यानी पानी कम नहीं होता बल्कि पूरा तुडुंब भरा हुआ रहता है, है ना। म्हणून श्याम ज्यांच्या घरी राहायचा त्यांनी श्यामला जाऊ नको असे म्हटले। इसलिए जिनके घर श्याम रहता था उन्होंने श्याम को कहा तू मत जा अभी। ई प्रश्न है पिसईचा पर्ह्या दुथडी भरून वाहत होता। दुथडी भरून वाहणे म्हणजे फुल फुल भर के बहना है ना, ऐसा। तो उत्तर में लिखेंगे भरपूर पाऊस पडत होता यानी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी। पाण्याला फार दूर असल्यामुळे पिसल पिसलचा पर्या दुथडी भरून वाहत होता। और जो पानी था वो बहुत ज़्यादा भर गया था इसमें क्या बोलते ओढ़े में, नाले में, इसलिए वह बारिश के ज़्यादा पानी के कारण पूरा ऊपर तक तुडुम भर के जो है बह रहा था। पाणी फार आल्यामुळे, अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, पा, भरपूर पाऊस प पडत होता व नाल्या व पाणी फार असल्यामुळे, पाणी फार असल्यामुळे, है ना, ऐसे करके लिखेंगे। अ, उसके कारण क्या हो गया था, पिसईचा। अब यहाँ पे जो पिसलचा दिख रहा है ना, यहाँ पे लिखोगे पिसईचा पर्ह्या पहऱ्या पर्ह्या दुथडी भरून वाहत होता, यानी भर के पूरा तरीके से वह बह रहा था। आगे देखते हैं ई प्रश्न, श्यामने सांगितलेली हकीकत ऐकून आईला गहिवर आला। अब देखिए यहाँ पे भी ये जो एडिटिंग में मिस्टेक हो जाती है। श्यामने सांगितलेली हकीकत ऐकून आईला गहिवर आला, ऐसे है ना, इस तरीके से। तो उत्तर में लिखेंगे यानी माँ का जो है मन भर आया। तो श्यामने खाऊसाठी दिलेले पैसे खर्च न करता धाकट्या भावाला नवीन कोट शिवला होता। श्याम ने क्या किया था, उसको खाने पीने के लिए उसके पापा ने जो थोड़े बहुत पैसे दिए थे वो खर्च नहीं किए कभी भी। जब उसके पापा जाते थे उसको एक आना दो आना देते थे, वो खर्च न करके उसने अपने छोटे भाई के लिए कोट सिलवाया था। श्याम भर पावसात अडचणीवर मात करून घरी आला। और श्याम ने क्या किया था, भरपूर बारिश में सभी प्रकार की अड़चनों पर, यानी जैसे इतनी नदी पार करके आया वो, है ना, उसमें बह जाने का खतरा था, फिर भी भयंकर बारिश में सांप वगैरह रास्ते में थे, ऐसी सारी कठिनाइयों पर मात करते हुए वो घर आया। ही हकीकत आईने ऐकली और ये सच्चाई जब माँ ने सुनी, श्यामचे हे अपार बंधुप्रेम बघून आईला गहिवर आला। इसलिए श्याम का अपने भाई के प्रति इतना अपार प्रेम देखकर माँ का मन भर आया, है ना। आगे का क्वेश्चन देखते हैं, चर्चा करा आणि सांगा।
पंख असते तर एकदम उडून गेलो असतो, यामागील श्यामची कल्पना काय असावी? याबाबत मित्रांशी चर्चा करा। यानी जब श्याम बोलता है ना कि अरे मेरे पंख होते तो मैं एकदम उड़ कर उड़ कर घर चला जाता, इस बात के पीछे, इस इसके पीछे उसकी क्या कल्पना थी, उसका इमेजिनेशन क्या था, क्या सोच रहा था वो, क्या विचार कर रहा था वो। तो हम आंसर में लिखेंगे कि जेव्हा श्यामने कोट हातात घेतला तेव्हा त्याचे डोळे अश्रूंनी न्हाले होते। जब श्याम ने वो छोटे भाई का कोट हाथ में सिला हुआ लिया तो उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे, उसकी आंखें आंसुओं से नहा ली थी। गणेश चतुर्थी जवळ आली होती, गणेश चतुर्थी पास आ गई थी। आणि कोट हातात आल्यावर त्याला इतका आनंद झाला की त्याला आता दापोलीत थांबवेनासे झाले होते। यानी कोट हाथ के हाथ में आने के बाद उसको इतनी प्रसन्नता हुई कि अब वो दापोली में उसको रुकवा ही नहीं रहा था, है ना। बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि कब कब मैं घर जाऊँ, ऐसा। कधी एकदाचे घरी पोहोचतो व कधी आई वडील व भावांच्या चेहऱ्यावरचे आनंद बघतो असे त्याला वाटत होते। उसको ऐसा लग रहा था कब कब मैं एक बार का घर पहुँच जाऊँ और मेरे मम्मी पापा और भाइयों के चेहरे पे की प्रसन्नता, खुशी वो मैं देखूँ, इसके लिए वह ऐसा उसको लग रहा था। ह्यासाठी चालत घरी जायला वेळ जाईल। उसने सोचा मैं चलते हुए पैदल जाऊंगा तो यहाँ से घर जाने को कितना देर लगेगा ना, म्हणून पंख असते तर एकदम उडून गेलो असतो। इसलिए वो बोलने लगा कि अगर भगवान मुझे पंख दे देते तो काश मेरे पंख होते तो मैं उड़कर घर चला जाता, है ना। आ, इस तरीके से वह सोचता है। और आणि आई वडिलांच्या व छोट्या धाकट्या भावाच्या चेहऱ्यावरची प्रसन्नता लवकरच बघायला मिळाली असती। और उसको लगा अगर पंख होते तो मैं उड़कर चला जाता और जो है मेरे माँ बाप के चेहरे पे की और भाई छोटे भाइयों के चेहरे पर की जो प्रसन्नता मुझे जल्दी से जल्दी देखने को मिलती, क्योंकि अब उससे इंतज़ार नहीं हो रहा था। उसको ऐसा लग रहा था मैं तुरंत ही घर जाकर ये जो कोट है वो सरप्राइज़ के रूप में मेरे भाई को दूँ, माँ बाप भाई सबको सरप्राइज़ दे दूँ और उनके चेहरे के भाव को देखूँ। ये उसके पीछे की उसकी भावना थी और इसलिए उससे रहा नहीं जा रहा था। उसको लग रहा था काश मेरे पंख होते तो मैं उड़कर और चला जाता, है ना। त्यामुळे त्याला लवकरात लवकर कधी मी भावाला आणि आईवडिलांना भेटतो असे झाले होते। इसलिए उसको जल्दी से जल्दी कब मैं अपने मम्मी पापा और भाई भाइयों को मिलता हूँ ऐसा हुआ, ऐसा हो गया था। म्हणून त्याला असे वाटत होते की पंख असते तर उडून गेलो असतो। इसलिए उसको ऐसा लगा कि पंख होते तो मैं उड़कर चला जाता। यहाँ पर हमें ये भावना दिखाई दे रही कि मन जो होता है, मन पंख के समान उड़कर एक स्थान से दूसरे स्थान पहुँच जाता है और वो इमेजिन भी करने लगता है, कल्पना भी करने लगता है कि मैं ज-, मैं पहुँच गया हूँ, ऐसा होगा, माँ का चेहरा ऐसा दिखेगा, पिता का ऐसा, भाई का ऐसा, सब कितने खुश होंगे। तो मन जो है, मन कहीं भी उड़ान भर सकता है, लेकिन मनुष्य को तो जो है चलकर ही जाना पड़ता है। तो उसको ऐसा लग रहा था जैसे मेरा मन उड़ के क्षण भर में वहाँ पहुँच जाता है, काश मेरे पंख होते तो आज मैं उड़कर तुरंत वहाँ पहुँच जाता। आगे का प्रश्न देखते हैं, खेळूया शब्दांशी। और इसके अंदर दिया खाली दिलेल्या शब्दांच्या विरुद्ध अर्थाचे शब्द चौकटीतून शोधून लिहा। विरुद्ध अर्थाचे यानी अपोजिट अर्थ वाले जो शब्द है वो ढूंढ कर निक-, दे, देना है। तो नंबर वन और नंबर टू दिया है ना आपको, ऑरेंज कलर का थंड, सापडणे, सुगंध, थोरला, जुना और लक्ष्य। और दूसरे में नंबर टू में आपको दिया है अलग शब्द, स्मृति, दुर्गंध, विस्मृति, नवीन, गरम, दुर्लक्ष, धाकटा आणि हरवणे। तो हमको ये बताना है कि पहले वाले नंबर में जितने भी वर्ड्स दिए हुए हैं उनके अपोजिट वर्ड्स ये सेकंड वाले पॉइंट में कहाँ पर है, कौन से उसके एग्जैक्ट जो है अपोजिट वर्ड्स है, है ना, वो हमको बताना है। तो थंड उसका अपोजिट है गरम, सापडणे उसका अपोजिट हरवणे, सुगंध का अपोजिट दुर्गंध, थोरला का अपोजिट धाकटा, जुना का अपोजिट न, नवीन यानी नया, लक्ष्य का अपोजिट दुर्लक्ष और स्मृति का अपोजिट हो जाएगा विस्मृति। ठीक है, इस तरीके से आपको जो है जोड़िया जमाना है। अगला प्रश्न देखते हैं, गटात न बसणारा शब्द ओळखा व लिहा। तो शब्द गटात का बसत नाही हे पण सांगा। यानी जो इस ग्रुप में, गट यानी क्या ग्रुप, इस ग्रुप में न मेल न खाने वाला जो शब्द है उसको पहचान लो और पहचानने के बाद में वो क्यों इस ग्रुप में जो है नहीं बैठता है, इनके इनसे क्यों वो अलग है, इसका कारण भी बताओ। तो पहला हमको दिया है क्वेश्चन समीरा, विनीता, त्यानी और निखिल। अब इसमें से हम देखते हैं कि आंसर क्या है, त्यानी। अब क्यों आंसर त्यानी है, तो समीरा, विनीता, निखिल हे सर्वनामे सर्वनामे आहेत, यानी सब संज्ञा है, ना नाउन है। यहाँ पे सर्वनामे यानी सर्वनाम नहीं है ना, ये ये सर्व यानी सभी, नामे यानी कि संज्ञा, नाउन है। आणि त्यांनी हे एक सर्वनाम आहे और त्यांनी जो शब्द है वो सर्वनाम है, बाकी सब क्या है, नाउन है, म्हणून तो गटात बसत नाही। ठीक है, इसलिए उस वो इस ग्रुप में जो है फिट नहीं बैठता। आगे देखते हैं, मी, सातपुते, त्याने व तिला। इसमें उत्तर आ जाएगा सातपुते। और क्यों ऐसा, तो या गटात यानी इस ग्रुप में मी, त्याने, तिला ही सर्वनामे आहेत, यानी ये सब प्रोनाउन है। वो सातपुते है एकच नाम आहे और सातपुते जो है वो नाउन है, एक ही अकेला, इसलिए वो इस गट में नहीं बैठता। आगे देखते हैं, हिमालय सुंदर, प्रसन्न और भव्य। अब इसमें क्या, तो हिमालय उत्तर है। कैसे, तो इस गट में यानी इस ग्रुप में सुंदर, प्रसन्न, भव्य ही सर्व विशेषणे आहेत। अब सुंदर के बाद में कॉमा, प्रसन्न के बाद में कॉमा, ये ऐसे लगा लेना है ना। ये सब क्या है, विशेषण है, किसी चीज़ की विशेषता बताने वाले शब्द है। और हिमालय ये एकमात्र उसके अंदर क्या है, नाउन है, नाम नाम आहे, म्हणून तो गटात न बसणारा शब्द आहे। यहाँ नाव की जगह नाम कर लेना, ठीक है। चौथा प्रश्न है, लिहिणे।
लिहिणे, आम्ही, गाणे आणि वाचणे। अब उत्तर है इसमें आम्ही, क्योंकि या गटात लिहिणे, गाणे, वाचणे ही सर्व क्रियापदे आहेत, यानी ये सब क्या है, वर्ब्स है, क्रिया है, और इसीलिए आम्ही यानी हम, ये एक ही इसमें जो है सर्वनाम है। नाउन के स्थान पे यूज़ करने वाले जो भी वर्ड्स होते हैं वो प्रोनाउन होते हैं, यानी सर्वनाम होते हैं ना, म्हणून तो गटात न बसणारा शब्द आहे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है लिहिते होऊया, यानी लिखते हैं। चलो, तुम्ही तुमच्या धाकट्या भावासाठी यानी तुमने तुम्हारे छोटे भाई के लिए किंवा बहिणीसाठी या फिर छोटी बहन के लिए कोणकोणत्या भेटवस्तू घेता। तुम यानी अपने छोटे भाई बहनों के लिए कौन कौन सी भेटवस्तू यानी गिफ्ट लेते हो आणि कोण कोण कोणत्या प्रसंगी घेता, यानी वो कौन कौन से समय पर लेते हो वो उसके बारे में बताओ। तो हमने आंसर लिखा है कि मी माझ्या लहान भावासाठी, अब यहाँ पे भावा की जगह बहनी बहन हो तो बहिणीसाठी ऐसा लिख सकते हो, है ना। मी माझ्या लहान भावासाठी त्याच्या वाढदिवसाला काही ना काही भेटवस्तू अवश्य घेते, यानी मैं अपने छोटे भाई के बर्थडे पर उसके लिए कोई ना कोई गिफ्ट अवश्य लेती हूँ। मागच्या वर्षीच मी त्याला फुटबॉल भेटवस्तू म्हणून त्याच्या वाढदिवसाला दिला होता, यानी लास्ट ईयर मैंने फुटबॉल उसके बर्थडे पर गिफ्ट दिया था, कारण त्याचा फुटबॉल फुटला होता, क्योंकि उसका जो पहले का फुटबॉल था वो फूट गया था आणि तो खूपच रडत होता, और वो बहुत रो रहा था, उसका फुटबॉल फूट गया था इसलिए। म्हणून मी त्याच दिवशी निश्चय केला होता, और इसीलिए उसने कहा कि मैंने उसी दिन निश्चय कर लिया था कि मी माझ्या खाऊच्या पैशातले पैसे वाचवून त्याच्यासाठी वाढदिवसाला फुटबॉल नक्कीच आणेल। कि मैं अपने जो मुझे जेब खर्च मिलता है या छोटे मोटा पैसा कभी कोई मम्मी पापा देते हैं उसमें से सब पैसे बचा कर और मेरे छोटे भाई के बर्थडे पर उसके लिए फुटबॉल मैं पक्का लाऊंगा। फुटबॉल बघितल्यावर तो खूप आनंदी झाला, और जब वो लेकर आई फुटबॉल तो उसका भाई खूब आनंदी हो गया, खुश हो गया। त्याला आनंदी बघून मला खूपच बरे वाटले, उसको खुश देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा। आणि आईबाबांनी सुद्धा मला शाबासकी दिली, और मम्मी पापा ने भी मुझे जो है शाबासकी दी। मी माझ्या धाकट्या भावाला नेहमीच भेटवस्तू देत असते। और यहाँ पे हमको आगे प्रश्न में क्या दिया है कि कौन कोणत्या प्रसंगी देता है ना, यानी कौन कौन सी प्रसंग ऐसे होते हैं जब कौन कौन से समय पर तुम अपने भाई या छोटे भाई या छोटे बहन को भेटवस्तू देते हो। तो हमने उसका आंसर यहाँ लिखा है कि मी माझ्या धाकट्या भावाला नेहमीच भेटवस्तू देत असते, यानी हमेशा ही भेटवस्तू देती हूँ। त्याच्या वाढदिवसानिमित्त यानी बर्थडे पर, भाऊबीज यानी भाईदूज पर, रक्षाबंधन यानी राखी पर, दिवाली यानी दिवाली पर, किंवा त्यांनी काहीही चांगले कार्य केले तर मी त्याला भेटवस्तू अवश्य देते। या फिर उसने कोई भी अच्छा काम किया हो तो मैं उसको भेटवस्तू अवश्य देती हूँ। क्यों? क्योंकि भेटवस्तू देऊन त्याचे उत्साहवर्धन करायला मला खूप आवडते। यानी भेट भेटवस्तू देकर उसका उत्साह बढ़ाना ये मुझे बहुत अच्छा लगता है, खूप आवडते यानी बहुत अच्छा लगता है। मी असा कुठलाही चान्स हातातून जाऊ देत नाही जेव्हा मी त्याला गिफ्ट देऊ शकते। यानी मैं ऐसा कोई भी चांस नहीं छोड़ती हूँ या छोड़ता हूँ जब मैं उसे गिफ्ट दे सकता हूँ। यानी जब भी वो कोई काम अच्छा करे और गिफ्ट दे सकती हूँ मैं या दे सकता हूँ, तब मैं उसको ज़रूर देता हूँ। ऐसा चांस मैं कभी भी नहीं छोड़ता। अब अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पे, आपण समजून घेऊया। इसमें क्या है आपको, मागील इयत्तेत आपण नाम, सर्वनाम, विशेषण व क्रियापद या विकारी शब्दांचा, शब्द प्रकारांचा अभ्यास केलेला आहे। यानी लास्ट क्लास में सिक्स में आपने नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव और जो है वर्ब और विकारी शब्द यानी कि जो बदल जाते हैं, ये सब विकारी शब्द होते हैं ना। नाम, सर्वनाम, विशेषण, क्रियापद, ये क्या होता है, आ, मतलब परिस्थिति के अनुसार बदल जाते हैं, लिंग वचन वगैरह के अनुसार बदल जाते हैं। जब लिंग वचन में बदलाव होता है तो इनमें भी बदलाव हो जाता है, है ना। इसीलिए इनको क्या, ये सब कैसे होते हैं, विकारी शब्द होते हैं। या इयत्तेत आपण अविकारी शब्द प्रकारांचा अभ्यास करणार आहोत। और इस क्लास में हम अविकारी शब्दों के प्रकार को देखने वाले, यानी ऐसे शब्द जो चाहे लिंग बदल जाए, वचन बदल जाए, क्रिया बदल जाए, लेकिन जो अविकारी शब्द है वो वैसे के वैसे ही रहते, वो बिल्कुल नहीं बदलते। तो क्रिया विशेषण अव्यये, शब्दयोगी अव्यये, उभयान्वयी अव्यये व केवल प्रयोगी अव्यये या शब्द प्रकारांना अविकारी म्हणतात। यानी ये जितने प्रकार हैं इनको हम अविकारी यानी कभी भी न बदलने वाले, किसी भी परिस्थिति में न बदलने वाले, जैसे के वैसे रहने वाले, टस से मस न होने वाले हम प्रकार कहते हैं। कारण लिंग, वचन, विभक्ती इत्यादीचा त्यांच्यावर परिणाम होऊन त्या शब्द प्रकारातील शब्दांच्या रूपामध्ये काही बदल होत नाही। यानी चाहे किसी सेंटेंस में लिंग बदल जाए, यानी स्त्रीलिंग का पुल्लिंग हो जाए, या वचन बदल जाए, एक वचन से बहुवचन क्यों ना हो जाए कोई चीज़, विभक्ति यानी का, के, की जो भी होता है, मराठी में स लाते सला नाते ये विभक्ति होती है, तो ये सब क्यों ना बदल जाए, इनका कुछ भी परिणाम अविकारी शब्द पर नहीं पड़ता है। अभी खालील वाक्य वाचा। रवी अतिशय मनमिळाऊ आहे। त्याच्या घराच्या पलीकडे व्यायामशाळा आहे। व्यायाम करून घरी आल्यावर तो आपली सगळी कामे पटपट आवर आवरतो। रवी नेहमी सर्वांशी नम्रपणे बोलतो। अब आप यहाँ पे देखेंगे अतिशय, पलीकडे, पटपट और नेहमी, इसके नीचे आपको अंडरलाइन किया हुआ दिख रहा है कि नहीं। तो वरील वाक्यातील अधोरेखित केलेले अतिशय, पलीकडे, पटपट व नेहमी हे शब्द क्रियाविशेषण अव्यय आहेत।
यानी ये जो अधोरेखित यानी अंडरलाइन किए हुए वर्ड्स है, ये सब क्या है? क्रिया विशेषण अव्यय है। अब क्रिया विशेषण अव्यय यानी क्या? अगर हिंदी में कहें तो क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द, उनको हम क्रिया विशेषण अव्यय कहते हैं। ये काम कैसे हुआ, क्रिया कैसे हुई, जल्दी हुई, धीरे हुई, ऐसी हुई, वैसी हुई, जो भी हुई, तो हम उसको कहते हैं क्रिया विशेषण अव्यय। अब देखते हैं, हे शब्द वाक्यातील क्रियापदाबद्दल विशेष माहिती देतात। अब ये शब्द जो होते हैं क्रियापद के बारे में हमको स्पेशल कुछ न कुछ जो है माहिती देते हैं, टिप्स देते हैं। जैसे वाक्यातील क्रियापदाबद्दल विशेष माहिती देणारे शब्द क्रियाविशेषण अव्यय असतात, है ना, इसलिए हम इसको क्रियाविशेषण अव्यय कहते हैं। वाक्यातील क्रिया कधी घडली, यानी वाक्य में की क्रिया कब हुई, कुठे घडली, कहाँ हुई, कशी घडली, कैसे हुई, किती वेळा घडली, कितनी बार हुई, यावरून वाक्यातील क्रियाविशेषण अव्ययांचे प्रकार ओळखता येतात। इसके आधार पर हम क्रिया विशेषण अव्यय के प्रकार को उस वाक्य में से पहचानते हैं कि उसमें से हमें पता पड़ता है। अब देखो आपको मालूम पड़ेगा कि कैसे हम उसको ढूंढते हैं, है ना। तो देखते हैं क्रिया विशेषण अव्ययांचे प्रकार। अब क्रिया विशेषण अव्यय के कितने प्रकार होते हैं, देखो पहला प्रकार हमको दिया है कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। अब कालवाचक, काल शब्द से हमको पता पड़ता है टाइम, यानी वह कब हुई वगैरह ऐसा। और यहाँ पे रीतिवाचक, रीतिवाचक यानी कैसे, कैसे हुई ऐसा, है ना। सभोवार, अब ये स्थलवाचक, स्थल यानी जगह, प्लेस, प्लेस के बारे में हमको यहाँ पे बताया जाता कहाँ हुई वगैरह ऐसा। और ये यहाँ पे परिमाणवाचक, परिमाण यानी उसको हम संख्यावाचक यानी उसमें नंबर आते हैं। और परिमाण यानी क्या, जिसको हम गिन नहीं सकते। जैसे खूब सारे चावल है तो हम बोलेंगे खूब सारे चावल है, हम ये नहीं बोलेंगे सौ चावल है, दो सौ चावल है, है ना। तो उसको जिनको हम गिन नहीं सकते ना, उनको हम परिमाण में रख देते हैं, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं परिमाण में और भी दूसरी चीज़ें आती है, वो अब एग्जाम्पल के साथ में हम लोग देखते जाएंगे। अब आप एक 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 एग्जाम्पल, सबसे पहले कालवाचक, फिर, फिर रीतिवाचक, फिर स्थलवाचक और फिर परिमाणवाचक, ऐसे देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो देखिए कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। अब इसके अंदर क्या होता है, पूर्वी शिक्षक पगडी घालत असत। पूर्वी, पूर्वी यानी पहले, शिक्षक यानी टीचर, पगड़ी यानी सिर के ऊपर जो पगड़ी पहनते हैं ना, वो, वो पहना करते थे, ये हमको इसके अंदर बोला गया है। अब उदाहरण देखते हैं, आधी, सध्या, हल्ली, सदा, उद्या, नित्य, वारंवार इत्यादि। ये हमको यहाँ पे क्या दिया है, सारे हमको एग्जाम्पल्स दिए हैं ना, उदाहरण दिए हुए। अब हम आगे देखेंगे कि गोगल गाय हळू चालते। अभी मैं आपको ये सब समझाने वाली हूँ, इसलिए अभी पहले सिर्फ इसको देखो। रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय यानी गोगल गाय कैसी चलती है, तो हळू चलती है, वो हळू चल सकती है, वो पटकन यानी जल्दी चल सकती है, वो पटपट यानी बहुत जल्दी जल्दी चल सकती है, जलद यानी और जल्दी चल सकती है, आपो आप यानी अपने आप चल सकती है। तो आपने देखा गोगल गाय वैसा का वैसा रहा। चालते गोगल गाय की जगह आप और दूसरा कुछ लिख लो, हत्ती लिख लो, घोड़ा लिख लो, आप यहाँ पे और दूसरा कोई जानवर का नाम लिख लो, लेकिन हळू शब्द जो है वो वैसा का वैसा ही रहेगा। सभोवार जंग, जंगल होते हैं, यहाँ पे स्थलवाचक क्रिया विशेषण है। सभोवार यानी चारों तरफ, सर्वत्र, इथे, जिथे, जिकडे, खाली, मागे, अलीकडे इत्यादि, ये सब हम जो है स्थलवाचक में यूज करने वाले वर्ड्स दिए हुए हैं। परिमाणवाचक संख्यावाचक क्रिया विशेषण अव्यय देखते हैं। टोपलीत भरपूर फुले आहेत। अब टोपली भर के फूल होंगे तो हम क्या बोलेंगे, भरपूर है, क्योंकि उसको हम गिन नहीं सकते ना। अब इसके जगह पे परिमाणवाचक में हम और कैसे शब्दों का यूज़ कर सकते हैं, तो किंचित, काहीसा, अत्यंत, मोजके इत्यादि, इस तरीके का हम यूज़ कर सकते हैं। अभी हमको यहाँ पर जो है खाली दिलेल्या शब्दांचे क्रियाविशेषण अव्ययांचा च्या प्रकारानुसार चौकटीत वर्गीकरण करा। अब हमको यहाँ पे कुछ शब्द दिए हैं और नीचे टेबल बना के दिया है। कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय, स्थलवाचक क्रिया विशेषण अव्यय, रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय और परिमाणवाचक या संख्यावाचक क्रिया विशेषण अव्यय, ऐसे दिया हुआ है। और हमको बोला है कि इनको इनके हिसाब से टेबल में रखो, कहाँ कौन सा आता है। तो अब हम देखते हैं कि हमको सबसे पहला शब्द दिया है तिथे। अब तिथे यानी वहाँ, वहाँ क्या है, जगह के बारे में बता रहा है ना, तो ये स्थलवाचक में आ जाएगा। फिर हमारा दूसरा आ जाता है दररोज। अब दररोज क्या है, दररोज यानी रोज रोज है ना, एवरी डे। एवरी डे क्या है, काल के बारे में बता रहा है हमको, है ना, इसलिए हम इसको कालवाचक में रखेंगे। फिर बाद में नेक्स्ट हमको आता है टप टप। टप टप यानी जैसे पानी कैसे गिरता है, पानी टप टप गिरता है, तो बूंदे कैसे टपकती है, बूंदे टप टप टपकती है। तो टप टप क्या है, कैसे, कैसे यानी क्या, रीतिवाचक है ना, रीतिवाचक यानी उसका मतलब होता है क्रिया कैसे हुई। तो यहाँ पे टप टप जो है वो आ जाएगा रीतिवाचक में। उसके बाद आया क्षणोक्षणी। अब क्षणोक्षणी भी देखो समय के बारे में बता रहा है ना, पल पल, तो यहाँ पे कालवाचक में आ जाएगा। फिर है सावकाश। सावकाश यानी क्या, जैसे वो बोल रहे हैं धीरे धीरे, सावकाश करा यानी धीरे धीरे करो, सावकाश जेवा यानी धीरे धीरे खाओ। तो ये कैसे खाओ, धीरे धीरे, तो कैसे आया ना, यानी क्रिया विशेषण अव्यय, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं पलीकडे, है ना, पलीकडे यानी इस तरफ, अलीकडे, पलीकडे, अलीकडे यानी इस तरफ, पलीकडे यानी उस तरफ, तो ये जगह के बारे में बता रहे हैं, इसलिए स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय हो गया। फिर है अतिशय। अतिशय क्या बता रहा है, अतिशय यानी उसके बहुत ज़्यादा, खूब सारा, तो ये परिमाण में आ जाएगा, है ना।
पूर्ण, ये पूर्ण यानी पूरा। अब हमने पूरा का पूरा, अब पूरा में कितना भी हो सकता है, एक, दो, दस, पचास, सौ, इसलिए पूर्ण जो है परिमाणवाचक में आ गया है ना, क्योंकि इसमें संख्या नहीं बताई है, परिमाण बताया, इसलिए हम परिमाण बोल रहे हैं। परवा, परवा क्या में आ जाएगा? काल में आ जाएगा, समय, परवा यानी परसों। समोरून, समोरून यानी कि सामने से, सामने से क्या स्थल, स्थलवाचक हो गया ना, सामने यानी उस जगह से, उस जगह, सम, उधर से, वहाँ से, सामने से, है ना, तो वो हो गया स्थलवाचक। उसके बाद में हमारा कौन सा है? जरा। अब यहाँ पे जरा जो है क्या हो गया? थोड़ा सा, जरा सा, परिमाण हो गया कि नहीं, तो परिमाणवाचक में आ जाएगा। उसके बाद मुळीच, मुळीच यानी बिल्कुल भी ऐसा, तो मुळीच कहाँ आ जाएगा हमारा? मी मुळीच जाणार नाही। कैसे नहीं जाना, कधी जाणार नहीं, मुळीच जाणार नहीं, तो मुळीच जो है क्रिया विशेषण अव्यय हो गया। कसे, अब देखो कसे तो अपने आप ही मैंने बोला ना रीतिवाचक में कैसा होता है, कैसे, तो फिर कसे, कसे आले, कसे होते, कसे आहात, तो कहाँ हो जाएगा? क्रिया विशेषण अव्यय हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में हमारा शब्द है बर, वर। वर यानी किसके बारे में बताया जा रहा है हमको? जगह के बारे में। वर यानी ऊपर, यानी ऊपर रखा हुआ है, कहाँ रखना है? ऊपर रखना है। ये किताब कहाँ रखी है? टेबल पर रखी है, तो टेबल के ऊपर वर, वर रखी है, है ना, तो वर स्थलवाचक हो गया। थोड़ा परिमाण हो गया है ना, एक दो तीन चार नहीं बता रहे। सतत यानी कंटिन्यू, कंटिन्यू क्या है? काल है, समय है, है ना, तो इसलिए कालवाचक में आ जाएगा। झटकन, झटकन यानी क्या, कैसे हुआ काम? झटकन हो गया, तो झटकन यानी रीतिवाचक के अंतर्गत ये आ जाता है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग विद्यार्थियों, अब आपको ये, आपको यहाँ पे ये समझ में आया ना कि ये कालवाचक क्रिया विशेषण के उदाहरण, यानी नीचे कालवाचक क्रिया विशेषण के शब्द दिए, आधी, सध्या, हल्दी, हल्ली, सदा, उद्या, नित्य, वारंवार, ये सब जो शब्द है ये हम कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय के लिए यूज करते हैं, यानी उसके उदाहरण है। फिर रीतिवाचक के उदाहरण क्या दिया है, जहाँ जिस वाक्य में पटकन, पटपट, जलद, आपो आप ये शब्द आ जाएगा, वो वाक्य क्रिया विशेषण अव्यय है, है ना, वो शब्द क्रिया की विशेषता बताने वाला शब्द है। और यहाँ पे जैसे स्थलवाचक में सर्वत्र, इथे, जिथे, जिकडे, खाली, मागे, अलीकडे इत्यादि, तो ये शब्द जिस भी वाक्य में आ जाएंगे वो स्थलवाचक क्रिया विशेषण अव्यय हो जाएगा। और परिमाणवाचक या संख्यावाचक में किंचित, काहीसा, अत्यंत, मोजके, सौ, दस, चालीस, जो भी है, एक, दो, ये सब किस में आ जाएगा? परिमाण और संख्यावाचक क्रिया विशेषण अव्यय में आ जाएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है विशेष रूप से। आप इन उदाहरणों को, इन शब्दों को देख लीजिए, ये शब्द जिन वाक्यों में आ जाएंगे वो उस उस वाक्य का वो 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 क्रिया विशेषण अव्यय हो जाएगा। तो अगर इसको याद कर लेते हैं तो बहुत इजी हो जाता है, है ना। तो वैसा भी आप कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा, और हाँ, बेल आइकॉन के बटन को दबाइएगा, भूलिएगा मत। मेरे इस चैनल पे आपको मराठी, हिंदी, अंग्रेजी तीनों टाइप के वीडियोस मिलते हैं ना, तीनों विषयों के वीडियोस मिलते हैं, पहली से लेके बारहवीं तक के। तो सब अपने फ्रेंड्स को बताइएगा कि डॉक्टर कीर्ति के जितने भी वीडियोज़ हैं वो सब आप देखिए, क्योंकि सबके लिए बहुत यूज़फुल है, है ना। ऐसे करके आप बता सकते हैं, मिल बांट कर पढ़ो, क्योंकि मिल बांट कर पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है, कभी भी कम नहीं होता। इस बात को हमेशा ध्यान रखो बच्चों। मुझे पढ़ाने के बीच में बार बार ये बोलना अच्छा नहीं लगता कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, परंतु फिर भी आप मेरी मेहनत को समझ सकते हो ना, तो आपको मेरी मेहनत को समझते हुए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है व्यूज़ इतने आ रहे हैं ना कि कितना परसेंटेज 200 के ऊपर जा रहा है व्यूज़, लेकिन इतने लोग देख रहे हैं, फिर सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं करते, सब्सक्रिप्शन बढ़ता ही नहीं है, एक दो भी नहीं बढ़ता, और देखने वाले व्यूअर्स इतने ज़्यादा बताते हैं उसके अंदर। तो ऐसा नहीं करना चाहिए ना बच्चों, किसी की भी मेहनत को थोड़ा सा आपने समझना चाहिए और सब्सक्रिप्शन ज़रूर से देना चाहिए, है ना, और शेयरिंग ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। तो चलो अब मिलती हूँ आपसे अगले अच्छे से किसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते।